हडबु केते हैं, करम, अकर्म और विकर्म को जानना आवश्यक है, क्योंकि कर्म की गती गहन है, कर्म को समझना बड़ा ही कठिन है, जिस भाव से कार्य किया जाता है उसी भाव से करम अकर्म या विकर्म होता है कामना रहित भाव से अकर्म होता है दूशित भाव से दूसरों का अहित करने वाले भाव से विकर्म या पापकर्म होता है इस प्रकार करम तत्व को जानते हुए कामनाओं का त्याक करें करम बंदन से मुक्त हो जाएं सब दुखों से मुक्त हो जाएं धन्यवाद